मुख्य मंत्री, आम आदमी पार्टी के नेता, मेरे गुरू अर्विन केजरिवाल जी का धन्यवाद करना चाहती हूँ, जिन्हों ने मुझे इतनी बड़ी जिम्मेदारी दी और इस जिम्मेदारी के लिए मुझे भरूसा किया। तो चुना के टिकेट भी नहीं मिलती, लेकिन अर्विन केजरिवाल जी ने मुझे भरूसा किया, मुझे विधायक बनाया, मुझे मंत्री बनाया, और आज मुख्य मंत्री बनने की जिम्मेदारी दी है। दिल्ली के लोक्त्रीय मुख्यमंत्री मेरे बड़े भाई अर्विन केजरीवाल जी आज इस्तीफा दे रहे हैं। मैं आज ये दरूर कहना चाहती है। आम आदनी पार्टी के सभी विधायकों की तरफ से। दिल्ली की दो करोड जनता की तरफ से। कि दिल्ली का एक ही मुख्यमंत्री है और उस मुख्यमंत्री का नाम अर्विन केजरीवाल है। आतिये जनता पार्टी ने पिछले दो साथ से अर्विन केजरीवाल जी को परिशान करने की उनके खिलाव शडियान कर रचने की कोई कसर नहीं छोड़ी। एक ऐसा आदमी जो अपनी आई आरेस कुमिशनर की नौकरी ठुकरा सकता था। एक ऐसा आदमी जो एक नई पॉलिटिकल पार्टी से पहली बार चुनाल लड़के मुख्यमंत्री पर से इस्तीफा दे सकता था। ऐसे आदमी पर ऐसे इमानदार आदमी पर भार्टी जन्ता पार्टी ने भष्टा चार के आरोब लगा है। जोटे केस किये फरजी केस किये। अपनी एजनसी एडी को सी बी आइकों के पीछे छोड़ दिये। उनको जोटे मुकदमे में छे महीने तक जेल में रखा। आखिर कर सुप्रीम कोट ने उन्हें जमानत दे। और सुप्रीम कोट ने से उनकों जमानत नहीं दी। सुप्रीम कोट ने केंदर सरकार के मुँपे तमाचा मारा। उनकी एजनसी के मुँपे समाचा मारा उनने कहा कि इंकी एजनसी के इंदर सरकार की एजनसी किंज्रे में पैद-कैद-् constitu walking की तरह हैं और अरविंद केजरीवाल जी की गिरस्टारी गلत थी अगर अरविंद केजरीवाल जी की जगा कोई और मुख्यमंत्री होता, कोई और मेता होता, तो वो दो मिनट नहीं सोचता मुख्यमंत्री की कुर्षी पे बैठने के बारे. लेकिन अर्विन केजरिवाल जी ने वो किया, जो आज तक इस देश का इतिहास सो छोड़िये, शायद दुनिया के इतिहास में किसी मेता निना किया हो. उन्हों ने कहा कि मेरे लिए से सुप्रीम कोर्ट का पैसला काफी नहीं है. मैं जन्ता की अदालत में चाहूँगा. जब दिल्ली की जन्ता मुझे कहेगी, कि हम तुम्हे मुख्यमंत्री के रूप में देखना चाहते हैं. जब दिल्ली की जन्ता कहेगी कि तुम इमानदार हो, तब मैं मुख्यमंत्री की कुर्सी पे बैठूँगा. मुझे नहीं लगता कि हमें लोक्तंत्र के इतिहास में ऐसा कोई त्याद का उधारन मिलेगा, जो आज अर्विन केजरिवाजी ने देश के सामने रख़ा है. दिल्ली भर में लोग बहुत दुखी हैं, अर्विन केजरिवाजी के इस तीवाजी से. कर शाम, मुझे एक बुजर्ग महिला में. जब उन्हें कबर मिली थी कि अर्विन केजरिवाजी ने इस तीवाजी ने इस तीवाजी ने रोने लग गई. उन्हों ने कहा कि वो मेरे बेटे की दरा हैं, उसको इतना परिशान किया है, उसको इतना परिशान किया, उस पर जोटे केस लगाए. और उन गजोज महिला ने कहा कि मैं घर घर जाओंगी मैं घर घर जाके लोगों को कहूंगी कि मुझे अपने बेटे को ही मुख्यमंत्री बताना है तो आज सभी दिल्ली वाँ